हेलो जी, नमस्ते जी सभी को। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। हम भी सब बढ़िया हैं। और आज हम मतलब सर्दियों में अचार की विशेषता होती है, साग के साथ सिरके की चीज़ें खाई जाती हैं, मूली सिरके में डाल के। अभी मैं प्याज काट रही हूँ, ये छोटी छोटी सी प्याज लेके आई थी मार्केट से सिरके में डालने के लिए, क्योंकि बड़ी काट के डालते हैं तो उनके छिलके अलग अलग हो जाते हैं। और ये छोटी छोटी ऐसे साबुत डालते हैं ना, एक हल्का सा कट लगा के, तो ये ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। तो अभी मैं बस यही लेके आई थी, तो ख़त्म हो रही थी सिरके वाली प्याज, तो अभी मैं सिरके वाली प्याज डाल रही हूँ। और बहुत ही टेस्टी एक साग के साथ खाए जाने वाला या पराठों के साथ खाए जाने वाला अचार, मिक्स गाजर मूली गोभी का, आज मैं वो भी बनाऊंगी। तो अभी मैं प्याज काट दिया मैंने, इसमें डब्बे में भर दिया। अब इसमें सिरका डाल दूंगी और थोड़ी से अदरक काट के डाल दूंगी। चकुंदर हो तो आप डाल सकते हैं, अगर नहीं है आपके पास तो मत डालिए। चकुंदर से कलर थोड़ा रेड हो जाता है, बाकी तो कोई उसका ऐसा वो नहीं होता। तो फ़िलहाल मैंने प्याज ही डाल दिया, चकुंदर तो नहीं है, अदरक डाल लूँगी बस इसमें मैं। और अभी मैंने मेथी ली है, मेथी के पराठे बनेंगे, तो मेथी को मैं बीन के साफ़ कर लेती हूँ। और आधी किलो अगर लेते हैं तो उसमें से एक पाव ही निकलती है, क्योंकि डंडी डंडी ले लेते हैं तो फिर वो पराठों में अच्छी नहीं लगती, तो पत्ते पत्ते ही निकालने पड़ते हैं इसके। और सर्दियों में सभी के घर में लगभग मेथी के पराठे, साग, सब हरी सब्जी, सर्दियों का खाना वाकई बहुत अच्छा होता है। और मोटे भी हो जाते हैं सर्दियों में, आप कितनी भी कोशिश कर लो, क्योंकि खाना इतना टेस्टी होता है। साग खिचड़ी वगैरह बनाते हैं, इनमें घी ज़्यादा मात्रा में खाया जाता है, तो इसलिए ये मोटा कर ही देती है, वज़न ना चाहते हुए बढ़ जाता है। देखो कितना कूड़ा निकला है मेथी में से, थोड़े से पत्ते निकले हैं, लेकिन चलो कोई नहीं। अभी मेरी ये तो साफ़ हो गई है मेथी भी, और प्याज भी मैंने काट के रख लिया है। अब इसको मैं बाहर डाल के आऊँगी कंपोस्ट के लिए। प्याज के छिलके भी, प्याज के छिलके बहुत अच्छे रहते हैं कंपोस्ट में। और अभी मैंने चाय बना ली है, और अभी मैं काट रही हूँ अचार के लिए मूली गाजर। और ये अचार थोड़ा थोड़ा ही बनाओ तभी ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब मैंने ये आधा गोभी का फूल लिया है, इसको मैं बारीक बारीक काट लूँगी, क्योंकि इसको ज़्यादा बना के रख लेते हैं ना तो फिर ज़्यादा दिन का हो जाता है, तो स्मेल सी आने लगती है इसमें। तो इसलिए ऐसा थोड़ा सा, मतलब एक किलो के आसपास आप बना लीजिए, दस पंद्रह दिन में ख़त्म हो जाता है। दस पंद्रह दिन तो नहीं, अगर अच्छे से खाते हैं तो एक हफ्ते में ख़त्म हो जाता है। तो फिर दोबारा बना लिए, ताज़ा ताज़ा सा अच्छा लगता है। ज़्यादा दिन का रखा रहता है ना तो काला भी पड़ जाता है। तो अभी मैं ये मिर्ची भी थोड़ी सी इसमें काट दूँगी। और ये मिर्ची मैंने वही ली है, जमा मिर्ची जो ज़्यादा चरचरी होती हैं, क्योंकि यही टेस्टी लगती हैं। जो वो ज़्यादा मोटी मोटी सी मिर्च का अचार डालते हैं उनमें मिर्च तो लगती नहीं बिल्कुल भी, वो तो ऐसा हो जाता है जैसे शिमला मिर्च काट ली हो।
तो मैं खाने में भी यही वाली मिर्च यूज करती हूँ, जवा मिर्च। तो अब ये भी मैंने दस बारह मिर्च ली हैं और ये एक बड़ा अदरक का टुकड़ा लिया है, इसको भी मैंने छिल के और बारीक बारीक काट दिया है। अदरक का भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है अचार में। और जब मेरे जब पापा थे ना, पापा ससुर, तो वो तो खाली अदरक का अचार खाते थे। उनके लिए तो मैं एक किलो अदरक लेके सर्दियों में अदरक का अचार बनाती थी। अब बच्चे तो नहीं खाते हैं अदरक का अचार, तो अब तो नहीं बनता है। और ये मैंने दो मूली ली थी और चार गाजर। बस मैं इतना ही बनाऊंगी कि एक डब्बे में आ जाए, जो मतलब एक किलो वाला एक डब्बा होता है कांच का, उसमें आ जाएगा। इतना ही मैं बनाऊंगी, जब ख़त्म हो जाएगा फिर दोबारा बना लूँगी। ताज़ा ताज़ा सही अच्छा लगता है। तो अभी मैंने ये सारी चीज़ें काट दी हैं। अब इसमें मैं नमक लगा के इसको तीन से चार घंटे के लिए रख दूँगी। आप सारी रात के लिए भी रख सकते हैं। और फिर इसको दो से तीन घंटे धूप में सुखा लेंगे। ज़्यादा नहीं सुखाना है, बस इतना ही सुखाना होता है कि इसका पानी जो होता है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। तो अभी एक चम्मच नमक लगा दिया मैंने इसमें, आप ज़्यादा भी लगा सकते हैं। फिर इसमें ऊपर से नमक फिर थोड़ा ही डालते हैं बाद में। तो अच्छे से मिक्स करके मैं इसको रख दूँगी और फिर इसको मैं सुखा दूँगी। दो तीन घंटे रख के आप इसको पानी छोड़ देगा, फिर दो तीन घंटे धूप में सुखा लीजिए। तो ये अचार डालने के लिए तैयार हो जाता है। बड़े अच्छा सा टेस्टी सा अचार बनकर तैयार होता है। और ज़्यादा सुखाते हैं ना तो फिर अचार ज़्यादा कैड़ा हो जाता है, तो आप इसको थोड़ा ही सुखाएं, ज़्यादा ना सुखाएं। तो ये मैं रख दिया, देख सकते हैं आप, सब चीज़ों में नमक लग गया अच्छे से। और ये अचार मैंने रख दिया था तीन घंटे के लिए, उसके बाद तीन से चार घंटे मैंने इसको सुखा लिया है, तो ये सूख के तैयार हो गया। अभी मैंने इसमें लिया है डेढ़ चम्मच राई लिया है और यही चम्मच से मैंने तीन चम्मच लिया है धनिया। और धनिया के बाद आधा चम्मच लिया है मेथी दाना, जिससे मेथी छोंकते हैं ना, मतलब कड़ी छोंकते हैं। डेढ़ चम्मच लिया है सौंफ। साबुत सारे मसाले मैं ले रही हूँ ये। इसी में मैंने डाल दिया आधा चम्मच अजवाइन और एक चम्मच मैं डाल दूँगी जीरा। इन सबसे आप अगर अचार बनाएंगे तो ये इतना टेस्टी बनता है खाने में और इतनी अच्छी खुशबू आती है इसकी, बहुत टेस्टी। और ये अभी मैं इनको हल्का सा रोस्ट कर रही हूँ मसालों को गैस पे फ़ैन रख के। तो ये इससे क्या होगा, जो हल्का सी भी नमी, वैसे तो नमी नहीं है मसालों में, लेकिन फिर भी हल्का सा रोस्ट कर लेते हैं उसकी अलग खुशबू आती है। तो ये मैंने गरम है, देखो भाप सी उठ रही है, इसमें डाल दिया। और ये जो मेरा पैन है इसमें मैं तेल डाल देती हूँ, तो तेल भी थोड़ा गर्म हो जाएगा। और गर्म होने के बाद हम इसको गैस को तो कर देंगे बंद। तो जब देखो ये मैंने मसाले पीस लिए हैं, दरदरे से हो गए हैं। अब तेल भी गर्म हो गया था और ज़्यादा गर्म नहीं करते हैं, बस इतना करते हैं कि थोड़ा सा इसमें हींग वगैरह डाल लें तो अच्छे से भुन जाए। तो अब ये तेल गर्म हो गया है कि इतना गर्म है कि इसमें हींग वगैरह भुन जाएगा। तो मैं नमक भी इसमें डाल देती हूँ, क्योंकि नमक में कभी कई बार नमी हो जाती है, तो मैंने डेढ़ चम्मच नमक डाल दिया इसमें।
और आधा चम्मच डाल दिया हींग। हींग भी अच्छे से भुन गया है। और अभी मुझे जो सूखे मसाले हैं, जैसे इसमें मुझे डालना है ए, हल्दी हल्दी पाउडर डालना है। हल्दी पाउडर मैंने तेल में नहीं डाला, कई बार जल जाती है हल्दी तो अच्छी सी स्मेल नहीं आती उसमें, क्योंकि तेल अभी गर्म है। तो ये मैंने जो मसाले ग्राइंड करे थे वो डाल दिए हैं और डेढ़ चम्मच डाल दिए हल्दी। और इसके ऊपर ये मैंने जो हींग और नमक वाला तेल तैयार किया था, हिला के अच्छे से इसको भी डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे। मिक्स कर लेंगे। और अगर आपको लग रहा है कि इसमें मिर्च कम है और आपको तेज़ मिर्च खानी है या कलर थोड़ा सा अच्छा करना है आपको इसका, वैसे तो कलर से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये अच्छा येलो कलर का ही बनेगा, तो आप इसमें लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं एक चम्मच। आपके घर में जो भी आप मिर्च खाते हैं, घर की पिसी हुई है मार्केट की, कोई भी आप ऐड कर सकते हैं। तो एक चम्मच में इसमें मिर्च ऐड कर दिया मैंने लाल, तो इससे इसका कलर थोड़ा अच्छा हो जाएगा। और ये अच्छे से आपका बन के अब मतलब मिक्स हो गया है अच्छे से। अब इसे भर के रख दीजिए, दो दिन बाद आप इसे खाना शुरू कर सकते हैं। अभी इसमें आप खटाई के लिए मैं तो ये सिरका डाल रही हूँ, जो सफ़ेद सिरका आता है ना, तो दो चम्मच सिरका मैंने इसमें डाल दिया है। आप चाहे तो इसमें मतलब नींबू डाल सकते हैं, एक नींबू ले लें आप इस तरह, तो एक नींबू का रस आप इसमें डाल दें, बाद में डाल दें तो उससे भी वही काम करेगा। और अगर आपके पास सिरका है तो सिरका भी आप डाल सकते हैं, वाइट वाला है वाइट वाला डाल सकते हैं, काले वाला आपके पास सिरका है देसी सिरका वो भी डाल सकते हैं। तो अब ये मेरे पास एक एक कांच की बोतल है शहद वाली, इसी में मैं अचार अधिकतर रखती हूँ जो भी बनाती हूँ, तो ये सारा मैं इसमें ट्रांसफ़र कर लूँगी और इसको अच्छे से हम दबा देंगे। और ज़्यादा तेल मैं नहीं डालती हूँ, ये अभी ना नमक लगा है इसमें और तेल वगैरह है सब अभी ना इस छोड़ देगा पानी अच्छे से, और ये बहुत टेस्टी बनकर तैयार हो जाएगा। चाहे तो आप इसे धूप भी दिखा सकते हैं, दो से तीन दिन की धूप में रख दीजिए तो ये बहुत टेस्टी बनकर तैयार होता है। और साग के साथ, पराठों के साथ इंजॉय करिए आप इस अचार को। और मुझे लगता है कि सभी के घर में ये अचार बनता है, क्योंकि इस सीज़न में गाजर, गोभी, मूली सब इतनी अच्छी आती हैं, तो सब पराठे अचार सब बना बना के खाते हैं और टेस्टी भी लगता है। सर्दियों की सौगात हैं ये चीज़ें और सर्दियों की ही तैयारी है। मैंने गेहूं भी धो दिए हैं, दो बार धो के सुखा लिए हैं, ये दूसरी बार है, एक बार तो सुखा के भर के रख दिए हैं, क्योंकि जब दिसंबर और जनवरी वाली ठंड आएगी ना, उसमें धुलेंगे नहीं गेहूं बिल्कुल भी, और धुलते भी हैं तो वो सूखते नहीं हैं। तो अभी मैं ऐसा कर रही हूँ कि दो डब्बे तो मैंने बड़े बड़े भर धो के भर के रख दिए हैं सुखा के, और तीन बाल्टी ये अब की बार धोया था। तो ऐसा है कि फिर ना सर्दियों के लिए अनाज रखा रहेगा, किसी दिन अच्छी सी धूप निकले तो सुखा के और पिसवा लो। हम आटा नहीं लाते हैं मार्केट से, गेहूं ही धो के तैयार करके पिसवाते हैं, सीजन में गेहूं लेके रख लेते हैं। तो बस ये उसी की तैयारी चल रही है।
अभी मैं आई थी शाम के समय ऊपर, तो अभी ये गिल्ला है तो इसको ढक दूँगी और फिर नेक्स्ट डे फिर सुखा दूँगी इसको। और देखो बुगनबीलिया वाले पौधे जो मैंने ऊपर बालकनी में लगाए थे ना, उन पर फूल खिल गए हैं कितने सुंदर। ये वाइट कलर का पूरा गुच्छा खिला हुआ है इस पर। अभी भी मैं आपको दिखाती हूँ, रेड वाले पे भी खिला हुआ है, देखो इस पर रेड, ये डार्क पिंक कलर का। और ये चार पौधे हैं, एक ख़राब हो गया है, पता नहीं क्या हुआ उसको, वो सूख गया। तो ये चारों पौधे मैंने इधर रख रखे क्योंकि इनमें कांटे हैं तो नीचे ना हाथ में लग जाते हैं। और ये है, और वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करें, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को राधे राधे एंड बाय बाय।